गोरकपूर न्यूज के सरप्रायोजक है मठकू मंगलम टावर गोलगर गोरकपूर राजस्थान के उदैपूर में हुई घटना पर प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री डॉक्टर संजे कुमार निशाद ने कहा कि राजस्थान की घटना मानवता को है शर्मसार करनेवाली सरकार जल्द से जल्द जाच करवाकर करवाए अपराधियों को फासी की सजा जिलाविदिक सिवा प्राधिकरन के तत्ववधान में जनपत नियाधी स्तीज प्रतापतिवारी के अध्यक्स्ता में आर्बिट्रेशन के माध्यम से निश्पादन हो सकने वाले वादों के निस्तारण के लिए विशेस लोग अदालत का किया गया आयोजन विशेस लोग अदालत में आये कुल 574 वाद 138 वादों का किया गया निस्तारण दो स्टेशनों के बीच में ट्रेन होने से अब ट्रेने नहीं होगी लेट रेल की लाइनों पर रफतार के साथ ट्रेनों की भी बढ़ेगी च्छमता रेलवे बोर्ड ने पुरुत्तर रेलवे में आटोमेटिक ब्लॉक सिस्टम को लगाने की दी मंजूरी पहले च्रेन में गुरेपूर से लखनाओ के बीच पुरुत्तर रेलवे भी कारे कराने के लिए कर रहा है एजनसी फिक्स पुरुत्तर रेलवे किसी पियारों ने दी जानकारी प्रधान मंत्री मत्स संपदा योजना मच्वा मत्स पालको की प्रदेश सरकार के मत्स विभा के कैबिनेट मंत्री डॉक्टर संजे कुमार निशात यद्दिक्स्ता में विचार गोस्टी का किया गया आयोजन कहा मत्से संपदा योजिना से मच्छवा समुदाय लोन लेकर मशली पालन कर बढ़ा सकता है अपनी आए SSP डॉक्टर विपिन ताड़ा का सहारनपूर SSP के पत पर हुआ तबादला जुनपत के पॉलिस कर्मियों वा सम्मानित नागिर को ने माले अरपड़ कर SSP को दी विदाई सिंगल यूज प्लास्टिक मुक्ति कैम्पेन के अंतरगत कच्रा संगरहन करता स्वैम सेवी संस्थाओं ग्रीन हीरोज के सम्मान समारों का किया गया आयोजर अपर नगर आयुक्ति ने पच्चास कच्रा संगरहन करताओं को प्रसस्ति पत्र दे कर किया सम्मानित और S.S.P. डॉक्टर विपिन ताड़ा ने बेनी गंज चौकी का जीरोद्वार कर फीता काट कर किया उद्गाटन कहा चौकी से आम जन्मानस के समस्याओं को समाधान करने में होगी आसानी झाल